है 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 हुआ है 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 गुद्ध मॉर्णिंग एभीवन आया मिनजीद कुमार पर्टिल आज से हम लोग लास 11 का टॉपिक सुरू करेंगे कि एक्चुल चेप्टर शुरू करने से पहले हम लोग उस बेसिक बात करेंगे जिसको बोलें बेसिक बात करेंगे जिसे बात करेंगे इसके बात करेंगे हम क्या करेंगे बेसिक बात करेंगे उसके बाद एक्चुल चेप्टर हम लोग सुरू करेंगे बात में तो चालते हैं कि नेचर क्या बता है, what is nature, nature refer to the phenomenon of the physical world and also to life in general, देखो वास्ता भी है क्या, कि पुरानी वर्स, पुरानी वर्स क्या है, दो चीसे बना, matter से, and energy से, matter से, and energy से, पुरानी वर्स में दोई चीजा है, matter or energy, matter, यह matter क्या होता है, पर्द होगे बच्च्पन में, वा कोई वी चीज, एनिधिंग विचा मास, and occupy a space, and their presence can be felt by our sense organ, वो कोई वी चीज, जिसके पास, mask, a space occupy करे, और उसकी presence को, हम मक्सूस करे, हम देख सके, हम समझ सके, वो चीज को लाता है matter, anything which are mass, and occupy a space, and their presence can be felt by our sense organ, is called matter, तो इनिवर्स के अंदर दोचीज है, matter and energy, matter and energy का जो interaction है, वही क्या है nature, एक घटना, जिसमें physical world सामीर है, also to life in general, life सामीर है, it range from, it range in scale from, subatomic to the cosmic level, atomic level से, जैसे atoms, मिलता है तो molecules बनता है, molecules से क्या हुआ, हमारा protoplasm बना, protoplasm से हमारा cell बना, cell से organism बना, organism से, sorry, cell से organ system बना, sorry, cell से organism बना, organism से organ system बना, organism से एक organism बना, और organism से क्या बना, population बना, population, फिर उसे ecosystem, फिर फैनिल लास्ट में करते करते हैं, वहारा ग्रह है, और उसके बाद पुड़ा, पुड़ा जो इनिवर्स से उसका मिलमान होता है, तो करने का मतर क्या है कि यहां से लेकर, atomic, subatomic level से लेकर, इसके पहले भी कहाणी है, subatomic level से cosmic level, यह भी किसके अंदर आता है, nature के अंदर, the term nature may refer to the living plants, इसमें आजाएगा living plants and animals, geological processes के अंदर आ जाएगा, weather आ जाएगा, physics such as matter and energy, मतब्स सिंप्ली बात करें, तो matter and energy का interaction क्या है हमारा nature है, इसको और फिल करते हैं आगे, पहले बात करते हैं कि cosmology क्या होता, study of origin evolution and topography of universe, universe का origin कैसे बना is solar system है, सबस् Mini, Spacefelt chaos, उसके अंदर सोलर सिस्टम है, तो हमारा solar system का रिमान कैसे होदब वह सोलर सिस्टम की अंदर इस सब का अधियान कहा करते हैं कैसे प्रण हम पर प्रिस्फी कैसे आया है उसके पहला जीवन और कैसे सिंपल नियुक्त कंवय पढ़ेंगे इस सब को एक साथ हम कोते हैं कॉस्मोलोजी कॉस्मोस एंड अर्डर्ली कॉंप्लिक्स ऑफ इन्नमरेवल स्टार्स एंड प्लानेट्स इसके इस प्रमान में क्या है लाकों करोर तौरा का क्या है स्टार्स से प्लानेट है गैस से हीलियम हो गया हीड्रोजन नियोन सब्सक्राइब क्या है वह कोई वी चीज जिसके पास मासो स्पेस को अकुपाई करें और उसकी प्रजेंस को हम लोग समझ सके अब बात करते हैं स्टेट ऑफ मैंटर यह सब बेसिक है यह सब जानना जरूरी है ताकि हम बैलोजी को अच्छे लेबल पर जाके समझ सकते हो तो यह सब जानना जरूरी है इस सब को बीना पता है पर आया जा सकता है लेकि उतना जा फिल नहीं आ बैलो जी के अंदर फिल लाने के लिए इसा बता रहे हैं सिंपल क्यारे हैं जो हम समझार्णे को कोकि उतना रहें क्या है कि फ्रीत्वी पे पुल्म में मैंटर ओंट जाने के हैं कि लाइट इनठी को यह सोलर इनरजी एक नुद था तोलाली आ फीकाथ करता है गेमकल को आफ यहां पर प्रांस्पॉरमेशन हुआ कहा चीन होँ लाइफ इनर्जी का रिक्षण हुआ है ग्लूकोज और वाटर कहा चीन होता है ऑक्सीजन में करने का बत्तर क्या है कि फोटो सिथेशिस के दारूए वास्तन हो क्या रहा है इनर्जी का एक्षेज्ज हो रहा है प्लान क्या कर रहा है सोल एनर्जी को ले रहा है रेडियेंट इनर्जी को ले रहा है लाइफ इनर्जी को ले रहा है और इसमें चिंद कर रहा है कैमकल इनर्जी में और यह एनर्जी ग्लुकोज के बांड में इस्टोर होता है ग्लुकोज के अंदर सुगर के अंदर हाई इन जो सब्सक्राइब कर दो इन प्रज सब्सक्राइब करता है और इनरजी उल्यक्ट्रोन इसी हाई इनरजी एलेक्ट्रोन गेर्ट को क्या किया आता है इसी आइनर्जी को हम नीचे उतारते हैं डू आप m प्रोसेसे एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें एक प्लांट क्या करता है सनलाइट के प्रजेंस में कार्बन डाइक से वाटर को इस्तमाल करके क्या करता है इसमें बेस्कली होता क्या है कि सब्सक्राइड इनर्जी है सब्सक्राइड इनर्जी है यह लाइट इनर्जी कंवर्ट होता है यह एनेर्जी में या है तो हम लोग जाने कि मैटर क्या होता है वह को भी चीज जिसके पास क्या हो कि इस प्रजेंश को हम लोग समझ सके फिल कर सकते हो मैटर ताब बात करते हैं इनर्जी कई इस इनर्जिय अहायद्ट तो यह कि एसी इनर्जी के वाज़े से थे प्योस अफरेक्ष स्वसर, जो molecules के अंदर atom को बांद के रखे हुआ है इसे को करनों chemistry के बासने में करता है bond bond क्या है bond एक ऐसा force of attraction है जो molecules के अंदर atom को बांद के रखा आगे बात करते इसके बारे में तो energy provide the force energy क्या करता है करता है तो होल मैंटर टुगेधर है कि अधियर इसी इनर्जी के इनर्जी के इनर्जी क्या करता है यह प्रवाइड फॉर्ज इसस पोर्ज़ के वज़े से atoms के मॉज़िस करता है किसी करता है कि कानेटिक नर्जी इनर्जी मुविंग ऑब्जेक्ट मुविंग ऑब्जेक्ट के वज़े से जो energy रोता है किसी कि वृते हैं के चिश् Harmonia चाने बात करते हैं कि जो समस्वांट मौलेक्रिस Ale इस पर होता है उसके बॉंड मेंैं क्युक्त को जो फोटो सिंथेसि सिस के दॉर प्लाइन गूल कोस्त बनाए है उसमें क्या होता है University इस्टियों है उसे बर्ण को तोड़ा जाता है तुर्ण इस्तिमाघ करता है अम क्या घ्रीन सेक्ष प्लॉक। कि एनर्जिए के नहीं होता है एक लूप दूसर रूप में डूपर होवा रहा होता है जैसे आम देखे थे फोटो सिंथेसिज के दुडरान तो इनर्जी का एक रूप दूसरी पर कनबार्ट हुआ था यहीं कहता है इनर्जी का नेवर क्रियेटेड नौर बीटिस्ट्रॉइड अब क्या होता है किसी भी सिस्टम का जो इंट्रॉपी होता है मस्ट इन्क्रीज इंवर्लेस अगे बात करते हैं इनर्जी का नहीं करते हैं इसका एक जाम पर ही देख सकते हैं यह से लोग इनरेज़ क्या हता है कैलोरी बेसिक नर्जी हीट लुट पार करते हैं एक ग्राम पानी के तापान को एक डिए से बढ़ाने के लिए जो इतना इनर्जी हम उसको देते हैं वो कलाता है वो कलाता है एक सिस्टेम में जितना टोटल हीट प्रेजेंट होता है उसको बोलते हैं एंट्रॉपी इंट्रॉपी इंट्रॉपी को एस से डिनोर करते हैं एक सिस्टेम को इनर्जी प्रवाइड करते हैं तो उसका इंठ्रॉपी इंठ्रॉपी करेंगे तो किसी भी सिस्टेम का इनर्जी क्या होता है बड़ेगा मतलब इंठ्रॉपी इंठ्रॉपी करेगा जब किसी सिस्टेम से इनर्जी को हम बहाने कालते हैं तो इंठ्रॉपी का मतलब होता है सिधा है रैंडेमनेस डिसॉडरनेस जी सिस्टेम में जितना है डिसॉडरनेस होगा मातों बोलेंगे वो सिस्टेम में उतना ज ही जो टोटल हीट कंटेंट in a thermodermik system where as entropy is the degree of disorder in the same किसी मेंकड के अंदर किसी भी system गें, जो टोटल हीट कंटेंट है वो उसके enthalpy को बताता है, और का जो disorderness है। इसके इंट्रोफि को होता है यहां पे जो यहां पे काफी बढ़ गया तो लो बढ़ जाता है उस इस्टम का इंट्रोफि क्या होता है बढ़ जाता है उस सिस्टम का randomness बढ़ जाता है, उस सिस्टम का disorderness बढ़ जाता है जैसे, entropy क्या है? randomness और disorder in system जैसे मालो, यहाँ पे क्या है? यह solid है, यह क्या है? इसका entropy लाभखचिरो है liquid है और gas है, तो जैसे सब सीफ करते हैं, यहाँ पे क्या disorderness बढ़ रहा है मतलब इसका entropy बढ़ रहा है, entropy मतलब randomness या disorderness इस सिस्टम जो सिस्टम जितना disorder होगा, बोलेगे कि उसका entropy उतना जादा होगा एक बात करते हैं, देखो, equilibrium पुरे जीवान में हमारा body यही कोशिस करता है कि यह body, यह पुड़ा का पुड़ा body, equilibrium में नाचरा जाए जैसे हमारा body equilibrium पहुंचेगा हमारा death हो जाएगा, हम फ्याले क्या हो जाएगा हमारा death हो जाएगा, तो पुड़े जीवान में हमारा सरी क्या करता है, body को equilibrium नहीं जान देता है यही जीवान है, equilibrium is the state of death, जैसे ही कोई living organism का body, किसी का body, equilibrium के वस्था पे जाता है तो क्या होता है, मालों कि वो मर चुका है, वाली chaos produce life, मतलब जीवन में क्या है, करने का मतलब क्या है, कि हाल चल है, जीवन में हाल जीवान तो मोलेंगे क्या, किसी living things के अंदे हाल जीवान दिखाई पड़ रहा है, मतलब बोलेंगे, वो जीवीत है, मतलब सीधा तोड़े बात करें, कि हमारा body, पुड़े जीवन यहीं कोशिस करता है, कि जो system एकिलवडिया में shift नहीं हो जाए, एकिलवड क्या वहां पर नेट परवर्तन जीरो होता, जहां पर परवर्तन जीरो है, सब कुस एक्वल है, वहां पर जीवन कैसे हो सकता, जीवन होगा है, इसलिए हनों को नहीं घवराना चाहिए, जितना ज्यादा जीवन में दिख्कत हो, उसको positive में मिलेना चाहिए, आग जैसे एकिलवडिया में, सब कुस तुमको यहां लोग को में जाएगा, तो फिर मिन्त किसका, मिन्त काय करेंगे, अराम से बैटे रहेंगे, एकिलोड रहेंगे, तो फिर जीवन का मज़ा क्या है, जीवन का मज़ा इसमें है कि हम कैसे मतलब चुनौतिय का सामना करते है, फ फिर स्कॉड़न लिटरी में आगे जैसे दूरों, एक्जामपल कि लिए बात करते हैं, एक बेवी हैं, उसके हम डायसिएसी को बाहर निकाले देख tayर पार डाहएं कुछ एऴ सिसमें से में स्टमेक और इस स्टमेस में हम सिस्सू को बाहर निकाले, जूथ मुसल टिस्व को इस ज्मूत मसल्टिसमें एक सेल को बाहन निकाल है और सेल का जब अधियन किये तो देखा कि इसमें इसके अंतर क्या अगर DNA होगा, RNA होगा, carcohyde होगा, protein होगा, fat होगा और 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 फार्दर पार्टे तो ATOMS के लिए बनावा है, मतलब क्या है कि सब कुस क्या है ATOMS से ही बना क्या है, मतलब कैसे ATOMS से molecule बनता है, molecule से क्या बनता है , एक सेल, से यसे बनता है, टीसू और मता है, और ईसलीem से और जैसे से इस से डिसु बनता है टिसु और गीन से आर्गन से सट फिर ऑगनीज़ मालतों होता हम जैसे कि कारवन होगा जैसे की कारवन है आइट्रोजन नैट्रोजन सुल्फर इन धी तिस अटोट्रोपलार मत्ब शेपर अच्छे समझें कुछिशिद करें तो एटम क्या होता एकिसests smile सब्सक्राइब करता है पता है मॉलेकुल सॉने स Biogra Premier से मौने की सी hm मर्णिकूल कॉपार्टो में ऐसे हमारा क्या वन्ता है प्रोटोपलां मॉलेकुल है कि अंपाल सेमस्ट होगा हुए 38 members ok पढ़ेंगे अभी समझ लो कि कैसे एक और जब कैसे डेवलप होता है सब अटोमिक लेवल से और जब कैसे डेवलप होता है वो समझने कि कि प्रोशिश कर रहे हैं और जब Chase score is by Blues जिसमें क्या करता है carbon dioxide का изभुल करके वाटर का इस्तिमाल करके सब्सक्रीन के इनर्जी अधिया इस्तिमाल करके में क्या बनाता है इस इस बनाता है रहा देखधتي आधे क्तर होता है मेटाबोलिक रियक्षिन को सिंप्ली समझी है कुसीảल हो इसको से बोलेंगे जो भी जाक की रियक्षिन एक लिवींग शेयर प्रफ़ार्ण मोगता है उसको बोलते है Metabolic reaction, simply गोलते हैं इसको Metabolism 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 जो होता है वो दो तरखा होता है, एक होता है Anabolism Anabolism और दुसरा होता है Catabolism Catabolism Anabolism को गोलते है Formation reaction और Catabolism को गोलते है Breakdown reaction, जब किसी Particular Metabolic reaction के दोरान जब किसी Particular Metabolic reaction के दोरान Formation हो किसी Product का, जब कुछ बने उस तरह के Metabolic reaction को उस तरह के Metabolism बोलते है Anabolism, जैसे यहाँ पर Anabolism अच्छा उधारन है कि Carbon dioxide Water से कमाइन कर रहा है और बना रहा है glucose लिए Anabolic reaction Catabolic reaction क्या होता है? Breakdown होता है जैसे Digestion, Digestion में क्या होता है, Digestion में, Digestion में क्या होता है कि Complex food particle, Complex food particle, Simple food particle में Convert होता है जैसे Example में बाहर में बात करें, Starch जैसे Digest होता है, तो बनता है glucose Starts तो यह हो गया, एक रहा का Catabolic reaction तो यहां के संधाने क्योशिश किया गया है कि Photosynthesity के दोन क्या हो रहा है Carbon dioxide glucose में हो रहा है Respiration में यह जो glucose है इस glucose के bond में जो energy है इस glucose के अंदर जो electron है इसके पास High Energy Electron होता है उसी High Energy Electron को हम डिविंग इसपारेंसर उस High Energy Electron को बहाँ निकालता है और उसके तुराँ जो energy बहाँ निकलता है उस energy का इस्तिमाल करता है हमारा body उसे हमारा body ATP बनाता इस बात को आगे हम explain करेंगे उसे जैसे Basic बस्पन के पढ़े हो कि क्या होता है जो matter होता है matter यह atom से बना होता है atom के तिन्साठ atomic particle होता है electron होता है proton होता है and neutron होता है center में क्या होता है proton plus neutron होता है जो निकलिड़ाश का निकलिवान करता है और electron 4 पैसे revolve करता है यह basic बात आजी चलते हैं जेखर लेज लिए उस टी प्रोए डी प्रॉगा कि रोमी लिखाने को इप्रोे बाडते हैं इलिक एनसर इलेक्ट्रोण के पास इस पलिएकश्टि प conflict में Effect principlecame सिलेक्ट्रोन के पास Wave Nature होता है Electron क्या होता है एक तरह का Wave होता है और उस वेव का जो वेवलेत होता है लेमडाइस कर दू एच वाईयू बस इतना इसको बहुते है ब्लाइक्स कॉंस्टेक्ट सिक्स पॉइंट सिक्स थी इंट्ट पावर माइनस 24 जूस केंड होता है तो यह सत्के बैस्ट पढ़ें को पास किछ चलता है इलेक्ट्रों के पास वेव नेचर ही होता है अभी समय्जने कोशिश करते हैं कि बॉंड्स क्या होता है ताइप पकेंकल पॉंड्स तो जान से पहल molecule जो आइटम है वो एक दूसे से च्या होता है मतलब जुड़ा बढ़ता है ऐसे बात करेंगे कि बाउन्ड एक ऐसा फोर्स अट्रेक्शन है बाउन्ड एक ऐसा फोर्स अट्रेक्स अंहें जो molecules के अंदर, compound के अंदर, atom को hold करके रखता है, उसी को बोलते हैं bond, bond एक तरह का attractive force है, जो molecules के अंदर, atoms को bond करके रखता है, ये था simply bond के बारे में, अब हम bond के टाइप के बारे मात करते हैं, कि what is covalent bond, और what is ionic bond, ये जाने से पहले कुछ बात बताना पढ़ेगा, कि atomic number क्या ह होता है, atomic number, basic बात बक्तर ना होगा, atomic number क्या होता है, atomic number का मतलब होता है, जिसे मालब किसी का number 5 है, 4 है, 6 है, 7 कुछ भी है, जिसे मालब 11 लेते है, 11 atomic number होता है, sodium का, तो, sodium का atomic number 11 है, इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है, कि sodium के पास, sodium के पास number of proton होगा 11, number of proton कितना होगा, 11 होगा, मतला किसी का atomic number जो भी हो वो उसके proton के बारे बात करता है number of proton represents its atomic number जैसे sodium के atomica में 11 है इसका मतलब क्या है कि number of proton इसके पास किता है 11 जैसे मालो हो, chlorine ले लेते हैं, chlorine इसके atomica में पर 17 है मतलब क्या है कि इसके पाँ जो number of proton हो है, वो है 70 यह फिर बात करते हैं, जैसे sodium के पास number of proton कितना है, एक यादा है, proton पर कैसा होता है, positive charge, तो एक neutral atom के पास, जितना proton होता है, उतना है electron होता है, तो number of electron कितना होता है, एक यादा, इस पर कैसा जलता है, minus charge, negative charge, तो चार्ट जीरो हो गया, लेकिन, जब यह reaction करने जाएगा, तो बात ऐसा ही नहीं रहेगा, दोखो, sodium में तो लोग electronic configuration पढ़ा होगा, 1s2, 2s2, 2p6, 3s1, मतब first atom में दो electron, second में 8, और last में 1, किसी भी atom के, outermost orbit में, या outermost orbital में, जितना electron होता है, वो कलाता है, उसका valence electron, अब क्या है, याद रखना, कि दुनिया का जितना element है, कुछ अब बात को छोड़ दे, जो तुम लोग पर हो, capital bonding में, इसो छोड़ दे, तो दुनिया का हर एक element चाहता है, कुछ के अंती मर्बिटर में, कितना electron पुड़ा हो, अब क्या है, यहां पर सोड़े का पास कितना है, दो आठी मर्बिटर में, एक electron है, एक electron है, अब लास्ट औरबिट में चाहेगा, आठ लोग पुड़ा करना, तो आठ लोग करने का दो तरीका, या तो कोई इसको साथ electron दे दे, या एक electron की इसको दे, दोनों कंडिसर में इसका औरबिट पुड़ा हो जाएगा, तो यहां पर एक electron दिना चाहता है, तो ऺता हो चाहता है, है Sodium के पास Sodium के occurs number ofран कीzens बहने हो जाएगा अब हुए नेमर कीसािता हो एक लेकिन सब्लसर और और लॉडवा नोय सब्सक्राइब कैसे बॉस तो जब एक लेच keen प्लस HU अब कि इस cig m3 कुण से अक यह कुण सी प्लेटर विगा हैं इस पर हॉपाइब क्रॉंला क्या है यह यह पासे हैं सहकंग है इस आध और समय सन्रेटा मौन इस पासए शहाए हैं तो क्या है यह 1st orbit, 2nd orbit and 3rd orbit, तो 8 इलेक्रोन पुड़ा करने के लिए इसको चाहिए, एक इलेक्रोन कहीं से आएगा, जब एक इलेक्रोन आएगा ते हो जाएगा, 2, 8, 8, अप्ठर इस फिनोमीना, नमब हो ठोटान फिरोन के के पास कितना होगा, 17 होगा, लेकिन इलेक्रोन कितना हो जाएगा, 18 हो जाएगा, मतलब माइनस चाठ्ब एक एलेक्ट्रन लिया इसपे आगया माइनस चार्डच्छ फिर से शह yolसन दे ए क्या हुआ था ड쟁 कि सोडियूम के पर कैसा चार्ड़ आया था प्रहलसी चार्ड़ की एक लक्रॉट्रन दिया था प्रोडी पर कहेंगे साथा माइनस जो एक फोल और लिया था वह इसी से लिया था इसे मतलब है सोडियम क्या एक एक इसको कम्प्लीटली दे दिया जिसके वज़से पुजिटिव चार्ज आ गया और तो दो चार्ट जाए पर डेवलप वाद इसके पीछ में इलेक्रोस्टेक्टिक फॉर्स अप्रेक्शन काम करेंगा और यहीं फॉर्स अप्रेक्शन के वज़से ट्रांसफर के वज़से दो एकटम की बीस में जो बॉर्ड का निदमान होता है उस बॉर्ड को बोलते हैं और इक स्ट्रॉंग बॉन्ड होता है है जब इलेक्ट्रोन की कम्प्लीट ट्रांसफर के वज़से दो एटम की बीच में जो बॉंड बढ़ेगा उसको लेंगे आइनिक बॉंड तो आइनिक बॉंड क्लिए है अब बात करते हैं हम लोग कोहलेंट बॉंड को पर जैसे हम एजांपर लेते हैं जाने इस यहां पर एक्ट्रॉन का कम्प्लीट ट्रांसफर में होता है जेक्ट्रोन की कुछ अशा होगा क्लोरीन का ऐसा होगा दो चार डूच्व एक साथ ऐसा होगा अब क्या है कि हाइड्रोसन् ड्यूप्लेट पूडा करना साथ है जैसे हाईडरोजोन के पास डवल एलेक्ट्रोन हो जाता है जैसे एलेक्ट्रोन यह कम सकता है जैसा जो अपना पहचान興 així झायगा अभी तु प्रूटॉं हो जाकर देरुक झाय बंदा हो दो फीच में जब इलेक्ट्रोण के सिरींग के वज़न से बंड का मां होता है इस तरीके के बंड को बोलते हैं कोवलेंट को साधाल कि यमैंगे कि में दो तरौ के गया होना consumes कीOFFS ऐने कित्सवर सर्था क्त cafeteriaer स्टेफ से दूर्फ से बाइन्पस ही और इलेक्रो tooth गाट मेंद्रैंट मश्रूर्ण हुगा हुआ है को और मेदा यहां बात किये क्या है सोडिया सोडिया प्रैक्ट एक एक्स्ट्राइलेट्वर्न और प्रोली के पास इसमें का कंफिर्गेशन लिखें तो अतों होता है मतलब इसके पास एक लेक्ट्रोन काम है इसके पास एक लेक्ट्रोन जाहता है एक लेक्ट्रोन जाहता है तो यह प्लस प्लस लिया तो दुने दूश्के ट्रेक्ट किया और अध्यक्राइब करने के इसको अलड़ी आगे बाद करते हैं यह बता रहें थे वाटर की बीचुए वाटर वाटर क्या है यह यह अईसा है यह सब कैपनल बॉर्ण बनाटिक्ट् अखिदय परशान था और हैंटि थी था परशान बर्णिंग के लिए तो क्या है सैंग्सक्राइब करता है घ्री लीकिलesz्यों करनेखैद सेयल्ड पैरड यलएक्ट्रोन को इड्यक्ट्रोन को एकडिट्रोन को अपनी और ट्रेक्ट्ट करने का यो से cursor अलग्यवों पने करने का टेंदेंसी होता है वब्रीक मिलाता यहां पर औक्सिट का जांदा पर यहां पर पर चाहरे हो रहा होगा तो यहां निगेटिव चाहरे यहां पर बन जाएगा ऐसे बाड़न बोलते हैं हाई-प्रोजन बोल यह सब के में स्थिम पर होगे उस फोर्स अफ एक सब्सक्राइब जैसे वाटर की एक मल्कित पानी को खिछा जाएगा इसी वाज़ए से नादी में पानी क्या होता है बैता फर्दर बार सब्सक्राइब पढ़ाएंगे तो सब बात करेंगे इसके बारे आप बात करते हैं रिडाक्षन युल्व क्या होता है रिडाक्षन के बारे बारे में पढ़ते एक बात करें जब कोई च्पेसिज इलेक्ट्रों को देता है तो जो एलेक्ट्रों तो इलेक्ट्रोन के टदर्य है इसमें कि यहां पर ऑक्षिएन का एडिसके अंदर कीशन होगा जिसे यहां थेको सी यू टू प्लस सी ऐसे होगा सी यू टू प्लस क्या होगा दो एलेक्ट्रोन लेगा तो बनेगा कॉपर आए तो कॉपर का हो रहा यहां पे के रिडॉक्शन की कॉपर मेरा औउसका होगा आग्सट्रिप्पोंपृक्णी आप मैंगल्स डेरा है तो जो इलेक्ट्रोन देता है उसका होगा झाओरा आप देखते हैं मालों कि पूछे कि फोटो सिंथेसिस कैसा प्रोसेस है फोटो सिंथेसिस एक रिडॉक्स प्रोसेस है एक रिडॉक्स रियक्षन है रिडॉक्स प्रोसेस जहां पर रिडॉक्स प्रोसेस जहां पर रिडॉक्स भी होता है और ऑक्सिडेशन भी होता है इसे माल इलक्ट्रोन गेल किया है जिसके वासे कारव। है अकशिजन में है क्या किया है एक्सिजंग को डोनेक्सिए लुज टिया इसके मैंसे यहां पर बुढ रहा है ओक्सिदेशन और का और का और होड़ी डियочьPinta मतलये और हैं अबको टॉक्सिदेश और हो रहा है और एक्सिदेशिस और uma था आया तो होगा क्योंकि हमको मेनद रोक। से मतलब है। फोटो शिंदेश का मेंद पृडदक्स क्या है। ग्लुकोज कैसे वन रहा है कारवन-डायकसाइड की रिद्क्षण परिनाम है इसलिए अगर आपसर में आज सानी रोक्स नहीं दिया हो तो यह था फोटो सिंटेसिस कि वाड़ें कि फोटो से क्यों हम बोलती रोक्स दिएक्षन ठीक है यहां से अगरे लास में बात करेंगे कि देखो बैलोजी को बहतर समझने के लिए बहतर समझ होने के हम इस था सा कंफ़र्ट से बाहर निकल के संधाने कोशिश कर रहे हैं क्योंकि जरूरी है अगर बेसिस बेसिक जो किलर नहीं होगा तो बैलोजी पढ़े पढ़े बैलोजी को फिल नहीं कर पाऊगे यह सदिमान बैलोजी के अंदर पर जाके समझना ही पढ़ेगा तावी तुम्हारा एंडेस्टिंग बेतर होगा चीज़ को फिल कर पाऊगे नहीं तो कुछ नहीं तो कुछ नहीं तो उपर से रटना पड़ जाएगा इसलिए हम थोँआ साथ कमफर्ट जो से बाहर निकल के हम पर बेसि इसके लिए कर रहे हैं उसके बाद क्या है एक दो लेक्टर दो या तीन लेक्टर नग सकता है बेसिक लग करने में इसके बाद लोग नेक्स्ट चेप्टर जो भी को सुड़ करेंगे ठीक है